उधर Israel के प्रधानमंत्री बेन्यामिन netanyahu ने साफ कर दिया कि वो जंग में यूक्रेन को अपना एक भी हथियार नहीं देने वाले। उन्होंने आशंका जताई कि यूक्रेन के जरिए उनके हथियार उनके कट्टर दुश्मन Iran के हाथ लग सकते हैं और अगर ऐसा हुआ तो Israel को नक्शे से मिटाने की कसम खाए बैठे Iran का काम आसान हो जाएगा। Israel के राष्ट्रपति बेन्यामिन netanyahu ने वहां के मीडिया से बात करते हुए यह आशंका जताई कि अगर उन्होंने यूक्रेन की मदद की तो उनके हथियार यूक्रेन के जरिए Iran और फिर फिलिस्तीन तक भी पहुंच सकते हैं।
मतलब netanyahu जिन हथियारों से Iran को रोकने की कोशिश कर रहे हैं वो उनके दुश्मन के पास जल्द ही पहुंच जाएंगे।
वहीं उन्होंने ये दावा भी किया कि रूस और Israel दोनों ही सीरिया में आतंकवादी ठिकानों के खिलाफ ऑपरेशन में जुटे हैं। ऐसे में Israel रूस के खिलाफ जाकर कोई खतरा मोल नहीं लेगा। इस बीच यूनाइटेड नेशंस ने रूस को यूक्रेन की जंग में मासूम बच्चों की मौत का जिम्मेदार ठहराते हुए उसका नाम अपनी लिस्ट ऑफ शेम में डाल दिया। यू एन की इस लिस्ट ऑफ शेम को के जरिए दोषी देश को दुनिया के सामने शर्मिंदा करने की कोशिश होती है। कई बार उस पर प्रतिबंध भी लगाए जाते हैं ताकि उसे जंग में बच्चों की सुरक्षा का ध्यान रखने के लिए मजबूर किया जा सके। इसलिए यूक्रेन के स्कूलों और रिहायशी इलाकों पर भी हमले कर रहे रूस पर दबाव बनाने के लिए यू एन ने उसका नाम अपनी लिस्ट ऑफ शेम में डाल दिया और दावा किया कि यूक्रेन में पिछले साल जिन चार सौ सतहत्तर बच्चों की मौत हुई उनमें एक सौ छत्तीस बच्चे रूस की सेना और उससे जुड़े हथियारबंद गुटों के हमलों में अपनी जान गंवा बैठे। रूस का नाम यू एन की लिस्ट ऑफ शेम में आना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये पहली बार हुआ है जब यू एन सिक्योरिटी काउंसिल के किसी स्थायी सदस्य को इस लिस्ट में शामिल करके दोषी ठहराया गया हो। इधर अमेरिका में रूस के राजदूत ने चेतावनी देते हुए यह कह दिया कि यूक्रेन जंग को अमेरिका परमाणु युद्ध की तरफ धकेल रहा है। अमेरिकी अखबार न्यूज़वीक के मुताबिक दो अमेरिकी सांसदों के एक प्रस्ताव से रूस के राजदूत भड़क गए, क्योंकि उस प्रस्ताव में इस बात का जिक्र है कि अगर रूस ने यूक्रेन में परमाणु हमले की तरफ एक भी कदम बढ़ाया तो उसे सीधे नेटो पर हमला माना जाएगा और नेटो देश भी रूस को जवाब देने से पीछे नहीं हटेंगे। रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने कुछ दिनों पहले अपने पड़ोसी देश बेलारूस में परमाणु हथियारों को तैनात करने का ऐलान किया था, लेकिन इसी के बाद से ही अमेरिका समेत कई पश्चिमी देश पुतिन पर भड़के हुए हैं, क्योंकि अगर रूस ने जंग में परमाणु हथियारों का इस्तेमाल किया तो दुनिया वो तबाही देखेगी जो आज तक नहीं हुई। इसलिए अमेरिका लगातार रूस को चेतावनी देता आ रहा है। हालांकि न्यूज़वीक के मुताबिक रूस के राजदूत ने अमेरिका पर ही परमाणु युद्ध के लिए उकसाने का आरोप लगा दिया। इस बीच यूक्रेन के मीडिया ने दावा किया कि खैरसोन में रूस की फौज ने ताबड़तोड़ हवाई हमले कर दिए। बताया गया कि रूसी सेना के हमलों में दो लोगों की जान चली गई, जबकि कम से कम चार लोग घायल हो गए, क्योंकि रूसी सेना ने खैरसोन पर भीषण हवाई हमले किए। यूक्रेन के मीडिया के मुताबिक पुतिन की फौज ने रिहायशी इलाकों में चुन चुनकर कहर बरपाया, जिसकी वजह से कुछ इमारतों को भारी नुकसान पहुंचा। खैरसोन पर पूरी तरह कब्जा करने के लिए रूसी सेना लंबे वक्त से लड़ रही है। जंग की शुरुआत में उसने खैरसोन के ज्यादातर हिस्सों पर कब्जा करने का दावा भी किया था, लेकिन बाद में यूक्रेन ने खैरसोन में दोबारा बढ़त बना ली। खबर है कि अब रूस किसी भी कीमत पर खैरसोन पर कब्जा चाहता है, इसीलिए उसने हमले और तेज कर दिए। इस बीच यूरोपियन यूनियन के रूस पर लगाए प्रतिबंधों का रूस ने करारा जवाब दिया। रूस ने भी इन प्रतिबंधों के जवाब में कुछ बड़े ऐलान किए और यूरोपियन यूनियन के कई बड़े नेताओं के रूस में आने पर बैन लगा दिया।
हालांकि पहले से रूस ने यूरोप के कई नेताओं पर बैन लगाया हुआ था, लेकिन इस बार उसने ऐसे नेताओं की लिस्ट में कई नाम जोड़ दिए। एक दिन पहले यूरोपियन यूनियन ने ग्यारहवीं बार रूस पर प्रतिबंध लगाए थे। यूक्रेन में जंग शुरू होने के बाद से यूरोपियन यूनियन लगातार रूस पर प्रतिबंधों का ऐलान कर रही है, लेकिन रूस ने नए प्रतिबंधों को कई अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन बताया। यूरोपियन यूनियन ने एक दिन पहले उन कंपनियों के साथ कारोबार करने पर रोक लगाई थी जो रूस की कंपनियों के साथ किसी भी तरह का सौदा कर रही हों, लेकिन रूस का दावा है कि इस तरह का फैसला संयुक्त राष्ट्र के नियमों का उल्लंघन है। वहीं।